हलो फ्रेंड्स, आज के कॉन्वर्सेशन का टॉपिक है, कॉन्वर्सेशन बिट्वीन अ शॉप्कीपर अन अ कस्टमर एक शॉप्कीपर और एक रहा के बीच का वारता लाब on shifting from the place एक स्थान से दूसरे स्थान पर shift होने के बारे में इसी तरह के और भी कॉन्वर्सेशन पाने के लिए हमारी playlist को जरूर फॉलो कीजे वहाँ पर आपको near about 300 इसी तरह के कॉन्वर्सेशन पाने के लिए हालो माडम, आप कैसे हो? I am good Is it true that you are closing this shop? क्या यह सच है कि तुम इस दुकान को बंद कर रहे हो? माडम, we are not closing this shop माडम, हम शॉप को बंद नहीं कर रहे है We are just shifting to another place हम केवल दूसरे स्थान पर इस्थान आंत्रित हो रहे है Where are you moving to? आप किस तरफ move हो रहे हो? या आप किस जग है जा रहे हो? Where are you moving to? आप किधर move कर रहे हो? या किधर आप shift कर रहे हो? We are shifting our shop to Rajpur Road हम अपनी दुकान को Rajpur Road पर shift कर रहे है या स्थान आंत्रित कर रहे है It is near about 2 km far from this place यह है इस जगह से लगभग 2 km दूर है It is so far यह तो बहुत दूर है It would not be possible for me to come at your place मेरे लिए तुम्हारे जगह पर आना अब संभव नहीं हो पाएगा When are you shifting? तुम कब स्थान आंत्रित हो रहे हो या तुम कब shift कर रहे हो? We will shift the shop next month हम अपनी दुकान को अगले महीने shift कर लेंगे We will shift the shop next month Why are you shifting your shop? आप अपनी shop को shift क्यों कर रहे हैं? We are expanding our business हम अपने व्यपार को बढ़ा रहे हैं We will deal in stationary and utensils also हम stationary का सामान और बरतन भी बेचा करेंगे Dealing मतलब सौदा करना या बेचना This area is small for all this यह जो जगह है वह इन सब के लिए छोटी है यहाँ expending का मतलब होता है बढ़ाना Like I am expanding my business मैं अपने business को बढ़ा रही हूं इसी तरह के और भी conversations पाने के लिए चानल को subscribe और वीडियो को like करना मत भूलेगा